वेल जिन लोगों ने हाइट्रसील का अभी तक नहीं कराया उंका सबसे बड़ा कॉश्चन यह रहता है कि मैं इसलिए नहीं करा रहा हूं कि मुझे डर है कहीं आगे मैं पिता बन पाऊंगा नहीं बन पाऊंगा देखिए अगर यह स्टार्टिंग है तो आप इसको दवाँ से ठीक कर सकते हैं लेकिन अगर यह प्रॉब्लम साल डेर साल या उससे भी ज़्याद़ पुरानी हो चुकी और आप उसको पाल रहे हैं तो ऐसा नहीं करना है बलकि नेरस जो आपके यूरलोजिस्ट है या सरजन है उनसे कॉंटेक्ट करके इसको ठीक कराना है अगर आप इसे ओपरेट नहीं कराएंगे तब आगे दिक्कात हो सकती है पिता बनने में ये भै और डर अगना रखें अपने मन में बलकि अगर ये समस्या है तो इसे ओपरेट कराकर जल्द से जल ठीक करा ले बिकार ठीक कराने के बाद ही आपका एक सौस्त और नॉर्मल जीवन रहेगा आगे के लिए और किसी तरीके की समस्या नहीं रहेगी जो आप सोचते हैं तो इसलिए ये सुनी-सुनाई बातों पर ध्यान ना दे बलकि अगर आपको ये समस्या है तो इसको नियरस अपने एक्सपर्ट यूरोलोजिस या फिर सर्जन से मिलकर इसको ठीक कराएं जिससे की आपका जो वेवाईक जीवन है वो आगे अच्छा रहे ऑपरेशन के बाद आपको क्या क्या चीजों का ध्यान रखना चाहिए बहुत सारे आपके सवाल रहते हैं हाइडोसील से जुड़े हुए कौन सा अंडरवेयर पहना चाहिए फिर कौन सा काम आप कप कर सकते हैं और बहुत सारे जुड़े हुए आपके सवाल है आपके शरी और इसके लावों को confusion है तो उसे mind में से निकालिए वेल अगर ये शुरुआती स्तर पैदे दवा लेका ठीक करिए और ये बढ़ चुका है तो फिर इसे operate करा लिजी time मत waste करिए thanks a lot again हमारी वीडियो को लाइक करने के लिए इतना सारा प्यार देने के लिए तो नेक्स वीडियो और मिलते एक ने वीडियो जा तिल रहन की पिस्माली सी यू इन नेक्स वीडियो